महाकाल की नगरी उज्जेन में शर्मनाग घटना एक लड़की जिसकी उम्र महज 12 साल उसके साथ बलातकार की घटना हुई और घटना होने के बाद जब पुलिस ने देखा कि उज्जेन के एक आश्रम के पास एक लड़की मिली एक CCTV सामने आया और वो CCTV है वो शर्मनाग था पूरी मानवता को शरमसार करने वाला था उस CCTV में एक लड़की उज्जेन की सडकों पर चलते हुए दिखाई दे रही है और वो लड़की एक मदद की गोहार कर रही है लेकिन किसी ने उसकी मदद नहीं की उस लड़की के लिए सौंबार की घटना बताए गई कि लड़की के साथ बलातकार हुआ है उसे मेडिकल के लिए भेजा गया और इस बात की पुष्टी हुई तस्दीक हुई कि लड़की के साथ बलातकार हुआ है लेकिन कौन है आरूपी कौन है गुनायकार और पुलिस को आखिर अब सफलता मिल गई है कामया भी मिल गई है उज्जेन प और उसके साथ पूश्टाश की गई क्योंकि उसकी जो बलट के कुछ निशान थे उसके आटो में मिले थे तो पुलिस ने उसके साथ पूश्टाश की लेकिन पूश्टाश की बाद इस बात का पता चला कि इस आटो चालक का इस घटना से कोई लेना देना नहीं है लेकिन जो प्रमुक आरोपी है अब उसको पुलिस ने उजयन में ग्रफतार कर दिया और उसकी उम्र 20 से 22 साल बताए गही है और जो सबसे चोकाने वाली घटना है कि जब उस प्रमुक आरोपी को घटना इस तर पर तस्दीक कराने के लिए पुलिस पहुँची तो उसने भागने की कोश आई साथी साथ दो पुलिस कर्मियों को भी चोटे आई है तो अब आरोपी को पुलिस ने एस्पताल में भेजा है उसका उपचार उसका इलाज किया जा रहा है और पुलिस कर्मियों को भी इलाज के लिए भेजा गया लेकिन उज्जहन की इस घटना ने पूरी मानवता को पूरी गट्टा में सिर्थ एक आर्पी है जिसकी उपर 20-22 साल है पुलिस इसको लेकर विस्तरच ब्योरा दे रही है साथी साथ पुलिस उसको पुलिस रिमान पर लेने की कोशिश करेगी पुलिस रिमान में लेकर उसे आकर पूश्टाज की जाएगी और जो सजा जो होती है क्योंकि जो केस दर्ज हुआ है पूश्टाज के बाद पता चलेगा कि इस पूरे घटा करब में सिर्फ एक आरोपी है या इसके अलाबा भी आरोपी है लेकिन फिलहाल उज्जेन पुलिस की बड़ी कामिया भी है पुलिस ने गिस्तार करने वाले पुलिस ने गिस्तार कर दिया है